हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to Testbook dot com. I hope आप सभी लोगों को बहुत बढ़िया से ऑडियो वीडियो आ रही होगी और आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। 24 हमारे सितंबर के दिन आज हमारी क्लास और बहुत ही पेशेंस के साथ आज क्लास लेनी पड़ रही है। बहुत सारी जो है चीज़ें आज हुई, लग रहा था कि क्लास नहीं हो पाएगी, लेकिन फाइनली ये क्लास आप लोगों के लिए यहाँ पर daily current affairs के लिए लेकर के आए हैं। हमारे ये बोर्ड नया है, ठीक है, और इसको सेट करना बहुत सारी चीज़ें आज मैंने खुद से की है और बड़ी मतलब मशक्क़त लगी है। और लास्ट में आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे हमारे ज़िंदगी में जब कोई चीज़ बहुत ख़राब हो जाती है, बहुत हमारे वेस्ट हो जाता है, चाहे आप शादी में होने वाला खाना बर्बाद हो रहा हो या अलग अलग पार्टीज़ में जो खाने बर्बाद होते हैं, उसको देख करके लगता है यार वाकई में अगर ये खाना किसी को मिल जाए तो उसका पेट भर जाएगा। तो इसी को देखते हुए आकृति ने उस खाने का इस्तेमाल करते हुए ये बड़े खूबसूरत से फर्नीचर बनाए और उन्होंने अपनी जो वेस्ट होता है, जो लोग उसको मतलब ना कोई खाता है और ना ही उसका कोई काम आता है, उसका प्रयोग करते हुए इन्होंने ये फर्नीचर बड़े शानदार बनाए और ये साबित किया कि अगर मन में चाह हो, मन में सोच हो तो आप ज़िंदगी में कुछ हासिल कर सकते हैं। और हिंदुस्तान की एक यंगेस्ट एंटरप्रेन्योर के तौर पर ये छाई हुई है आकृति कुमारी। I hope आप लोगों को सीखना चाहिए कि ज़िंदगी में जब आए हैं तो कुछ ना कुछ करके जाते हैं, अपने माता पिता का नाम रोशन करके जाते हैं, है ना, कि वो आपका हाथ कहीं मांगने के लिए जाए तो उनको शर्मिंदगी ना महसूस हो, बल्कि फ़ख्र महसूस हो। उनको दहेज के लिए किसी के सामने गिड़गिड़ाना ना पड़े, बल्कि लोग आपका नाम उनके साथ जोड़े और उनको गर्व की अनुभूति हो। तो इसके लिए आपको मेहनत करनी है। बहुत सारे लोग सुबह छः बजे उठना बंद कर दिए हैं, सोचते हैं कि सर रिकॉर्डेड देख लेंगे, लेकिन ये आप लोगों के लिए थोड़ी सी गलत चीज़ है। छः बजे क्लास लेकर के आने का मेरा यही मकसद था कि आप लोगों के एक अंदर अंदर एक अच्छी आदत को डेवलप कर सके। तो आप प्लीज़ छः बजे उठिए, यहाँ पर क्लास में आइए और पूरे एंजॉय के साथ पढ़ाई करिए। दोस्तों Testbook SuperCoaching अभी तक आपने एनरोल नहीं किया तो एनरोल कर सकते हैं। इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज़ के वीडियो के साथ आप यहाँ पर पूरी लर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको लाइव भी मिलते हैं डाउट एंड रिवीजन क्लास में, है ना। COUPON Code इस्तेमाल कर सकते हैं। सर का COUPON Code क्या है, तो आप यहाँ पर P A N K A J Pankaj लिखिए और चौबे का सी यहाँ पर जैसे ही लगाएंगे ये आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों COUPON Code का इस्तेमाल करिए, डिस्काउंट मिलेगा, आपकी डिटेल मेरे पास आएगी। तो चलिए हमने जो कल सीखा था जल्दी से उसका उसका हम यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं और यहाँ पर किन किन लोगों ने जवाब दिया इन प्रश्नों का वो भी देखेंगे। तो फर्स्ट एस एम ईज हमारा स्वीम जिसने नॉर्थ चैनल को पार किया है उसका नाम मैंने पूछा था। फिर उसके बाद से आपने देखा था कि हमारा डुगेंग कन्वेंशन जो रिजर्व है ये कहाँ पर बनाया जा रहा है। डुगेंग एक हमारा जो जानवर होता है। उसके बाद से अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो हरमन केस्टन अवार्ड 2022 का जो है ये कहाँ किसको दिया गया। तो इन सारी चीज़ों के देखेंगे तो अक्षय कुमार, केशव, ये बहुत सारे लोगों ने जवाब दिया है, आरती, रंजीत। अगर आपका नाम नहीं आ रहा है तो प्लीज़ जवाब दीजिए, बार बार बोलने के बाद भी लोग जवाब नहीं दे रहे। खैर कोई बात नहीं, वो अपनी आपकी श्रद्धा है। तो यहाँ पर एलविस अली ने नॉर्थ चैनल को पार किया, जो कि अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs हो जाता है। एलविस अली हजारिका यहाँ पर सही जवाब है। तमिलनाडु में पल्क वे में ये डिगोंग आपको दिखाई दे रहा है, इसका कंजर्वेशन पार्क बनाया गया और मीना जी को यहाँ पर अवार्ड मिला हुआ है। आप लोगों ने देखा कौन सा अवार्ड दोस्तों, हरमन कैस्टन अवार्ड। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और बिना इसके आपकी पूरी Current Affairs नहीं होती है। तो आप लोगों के लिए भी कुछ Current Affairs छोड़े जाते हैं कि आप गूगल करिए, उसको यहाँ पर लिखिए, जिससे आपको लॉन्ग लास्टिंग याद रहे। तो हमने आपको कल क्या क्या पढ़ाया था जल्दी से देख लेते हैं। इनमें से कौन सी कंपनी अपनी उपयोगिता के लिए हमारे राजस्थान में तीन सोलर फर्म की स्थापना कर रही है, जल्दी से बताना फटाफट से। देखिए सबसे पहले एक दो तीन नहीं करना है, एबीसीडी नहीं करना है, नाम लिखिए। अरे आवाज आ रही ना सबको, बढ़िया, तो जवाब दो भाई फटाफट से। जोश और जुनून कम है। और कल तुम लोगों के लिए मैराथन क्लास लेकर के आ रहे हैं, संडे को सुबह छह बजे से नौ बजे तक किरण पब्लिकेशन की मैराथन क्लास बहुत महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर ये अमेजन, यहाँ पर अगर देखेंगे तो सही जवाब हो जाएगा। अमेजन ने यहाँ पर तीन सोलर फर्म शुरू किए हुए हैं राजस्थान में और इसको अलग अलग भारत के चौदह शहरों में ये तेईस हमारे फर्म को स्थापित करी। जेफ बेजोस की कंपनी एनडी जैसी इसके सीईओ बने हैं और जेफ बेजोस इसके संस्थापक है। हमारा वर्ल्ड राइनो डे कब सेलिब्रेट होता है? दस सितंबर, उन्नीस, इक्कीस या बाईस सितंबर? क्या होना चाहिए दोस्तों सही जवाब? तो राइनोज आप सभी को पता होगा, कल भी मैंने बताया था, दो तिहाई हमारे जो राइनोज हैं एक सींग वाले, वो हमारे हिंदुस्तान में ही पाए जाते हैं। कांजीरंगा नेशनल पार्क इसके लिए फेमस है और राइनो डे हमारा बाईस सितंबर को सेलिब्रेट होगा। आपने <laughs> इक्कीस को अल्जाइमर डे सेलिब्रेट होते हुए देखा था। अगला प्रश्न बनाइए सभी लोग। यहाँ पर एक अंतरिक्ष यात्री जो दो सौ अट्ठासी दिन सबसे लंबे अकेले रहे थे, अकेले दो सौ अट्ठासी दिन रहने का इन्होंने रिकॉर्ड बनाया। नाइनटीन एटी एट में ये पहली बार अंतरिक्ष में गए थे। उनका नाम क्या है? वलेरी पालोकोव है, विक्टर हमारे हैं, एवेन है या एलेंग है? तो दोस्तों सही जवाब क्या होना चाहिए? तो सोवियत संघ रसिया के ये रहने वाले अस्सी साल की उम्र में ये हमको छोड़कर गए। इनका नाम है वोलेरी पालकोव। ये बिल्कुल सही उत्तर है। यहाँ पर जितने भी लोग दे रहे हैं याद रखिएगा, ये उन्नीस सौ अट्ठासी में सबसे पहली बार गए थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पीएम केयर्स फंड के ट्रस्टी के रूप में किनका नाम आप यहाँ पर देखेंगे? करिया मुंडा, रतन टाटा, केटी थॉमस है या ये सभी के सभी हमारे इसमें दिखाई दे रहे हैं। पीएम केयर्स ट्रस्टी के रूप में आप किसका नाम टिक करेंगे? तो सारे स्टूडेंट यहाँ पर जवाब दे रहे हैं, सर सही उत्तर होना चाहिए। आप लोग अगर सहमत हैं तो यहाँ पर जवाब है हमारे कौन? बिल्कुल करिया मुंडा, रतन टाटा, केटी थॉमस और इनके साथ में सुधा मूर्ति, यह हमारे पीएम केयर्स के ट्रस्टी हैं। याद रखिएगा पीएम केयर्स जो है वो कोविड के समय आया था, मार्च 2000 हमारे कब दो हज़ार बीस में इसको बनाया गया था पीएम केयर्स को। चलिए अगला प्रश्न जल्दी से देख लेते हैं। हमने कल आपको पढ़ाया था कि यहाँ पर एक पुरस्कार दिया गया नेशनल अवार्ड, वो है हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव। ये किसका, कौन से देश का है? तो यूएन का यह प्राइज है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जल्दी से जवाब देना है। ठीक है, सभी लोग यहाँ पर बोले हैं सर इंडिया इंडिया इंडिया, तो यहाँ पर इंडिया जो है बिल्कुल सही जवाब है, इंडिया के ऊपर टिक करना है, सही जवाब हो जाएगा हिंदुस्तान। अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि राष्ट्रीय ऊर्जा अग्रणी पुरस्कार से सम्मानित संस्थान कौन सा है? राष्ट्रीय ऊर्जा मतलब नेशनल एनर्जी लीडर अवार्ड किसको दिया गया था कल? तो आप लोगों को बताना है। राजभाषा पुरस्कार भी इसी को दिया गया था, है ना, चार साल से राजभाषा पुरस्कार यही जीत रहा है। और हमारा <coughs> राष्ट्रीय इस्पात निगम जितने लोग बोल रहे हैं सही जवाब हो जाएगा, विशाखापट्टनम में आपको देखने को मिलेगा।
यहां पर अगला क्वेश्चन है कि हाईवेज और जेएनपीटी के बीच में किस कौन से राज्य में सामंजस्य बनाया गया जिससे कि एक लॉजिस्टिक मल्टीनेशनल लॉजिस्टिक जो है ये पार्क बनाया जा सके, तो वो हमारा कौन सा शहर है? बिल्कुल महाराष्ट्र, जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। अगला हमने आपको पढ़ाया था एक और अवार्ड है, national award for excellence in the sustainability, ये किसको दिया गया, कौन से ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेनेबिलिटी के लिए? स्कॉच अवार्ड बेसी ने जीता था, तो क्या नाम है इनमें से, जल्दी जवाब देना सभी लोगों को। बिल्कुल, तो यहां पर जितनी जनता बोल रही है सर होना चाहिए एनएमडीसी, हाँ नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका हंड्रेड परसेंट सही। तो national development corporation is right answer, तीन नंबर जवाब सही है। आंध्र प्रदेश मेडटेक हमारा जो जोन है जिसने किसके साथ टाई अप किया है for the health sector, health sector के लिए यहां पर कौन सा ऐसा हमारा बॉडी है जिसके साथ टाई अप किया गया? National institute of micro small and medium, small industries development bank है, खादी विलेज है या नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, आंध्र प्रदेश मेडटेक ने किसके साथ टाई अप किया हुआ है? तो यहाँ पर जनता बोल रही है sir national small industries corporation के ऊपर टिक करेंगे, जवाब आपको यहाँ पर पूरी तरीके से सही मिल जाएगा, ये यहाँ पर सही उत्तर है। अगला question, Air India, Air Asia, Vistara ने किसके साथ हमारे फ्यूल के लिए टाई अप किया हुआ है? जल्दी से आप सभी लोगों को जवाब देना है, फ्यूल के लिए टाई अप किसके साथ किया है? कल हमने आपको इसके बारे में बताया था। कला सेल्वी इसकी पहली महिला डायरेक्टर बनी है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है? अच्छा सीएसआईआर, सीएसआईआर बिल्कुल सही है, सीएसआईआर के ऊपर टिक करते हैं, नंबर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि कृषि मंत्रालय ने किसके साथ मिलकर के कन्वर्जेंस पोर्टल को शुरू हुआ है? कन्वर्जेंस पोर्टल किसकी मदद से शुरू किया है? बिल्कुल, तो पशुपतिनाथ पारस जो कि हमारे बिल्कुल रामविलास पासवान के भाई हैं, यहाँ पर उनकी मिनिस्ट्री का नाम है फूड एंड प्रोसेसिंग, टिक करेंगे नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए एनसीसी ने यूएन की कौन सी बॉडी के साथ टाई अप किया है? डेवलपमेंट प्रोग्राम है, एनवायरमेंट प्रोग्राम है, वर्ल्ड बैंक है या आईएमएफ है? तो यहाँ पर दो तो हमने एलिमिनेट ही कर दिया, यूएन की बॉडी बताया था, तो इसका हेडक्वार्टर नैरोबी में है और जनता ने यहाँ पर केन्या नैरोबी में यूएनईपी का हेडक्वार्टर आपने टिक किया है, सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर हमारे पीएलआई योजना के लिए, हमारे पीएलआई योजना के लिए प्रोडक्ट लिंक इनिशिएटिव के लिए जो सोलर के हाई मॉड्यूल बनाया जा रहा है उसके सेकंड फेज के लिए कितना पैसा खर्च कर रही है गवर्नमेंट? आपके सामने <laughs> ऑप्शन है, शायद आप लोगों को तो याद हो गया होगा यार ऑप्शन देख करके ही। तो ये जो सेकंड फेज की स्कीम है इसके लिए हमारी गवर्नमेंट साढ़े उन्नीस हजार का जो पैसा है ये खर्चा कर रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाने वाला। तो दोस्तों ये तो थे हमारे रिवीजन, आई होप आप सभी लोग यहाँ पर जग गए होंगे। और अब यहाँ पे हम सभी लोग क्या Current Affairs जो है वो इंपॉर्टेंट करने वाले देख लेते हैं। तो सबसे पहला, आरईसी लिमिटेड ने एक महारत्ना केंद्रीय सार्वजनिक उद्यम का दर्जा दिया गया है, मतलब आरईसी जो है ये हमारे पब्लिक सेक्टर की महारत्ना कंपनी में शामिल हो गई है। तो स्वागत करिए महारत्ना कंपनी में आरईसी लिमिटेड का।
अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय ने BrahMos air space private limited के साथ सतह से सतह मार करने वाली जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसके लिए टाई अप किया हुआ है। तो बीएपीएल ने हमारे ब्रह्मोस मिसाइल के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ टाई अप किया। अगला क्वेश्चन है, 22 सितंबर को गुवाहाटी के में उपराष्ट्रपति जी ने एक लोक मंथन कार्यक्रम का जो थर्ड एडिशन है उसकी शुरुआत की है। थर्ड एडिशन ऑफ लोक मंथन प्रोग्राम ये कहां पर हुआ? गुवाहाटी में हुआ। किसने किया? तो हमारे देश के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति जो जगदीप धनखड़ जी हैं उन्होंने इसकी शुरुआत की। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के हमारे उच्चतम न्यायालय ने 22 सितंबर को भारतीय ओलंपिक के संविधान में संशोधन और इलेक्ट्रोल कॉलेज तैयार करने के लिए हमारे पूर्व न्यायाधीश एन आर एन नागेश्वर राव को नियुक्त किया। इससे पहले हमने देखा था बीसीसीआई में भी हमारा जो उसका संविधान है उसके परिवर्तन के लिए भी हिमा कोहली को नियुक्त किया गया था। यहां पर नागेश्वर राव आपको दिखाई दे रहे हैं। <laughs> यूके स्थित टेरपो हिंदुस्तान में यूपीआई के हमारे आ, बोल सकते हैं कि के लिए एनपीसीआईएल के साथ टाई अप कर रहा है। तो एनपीसीआईएल के साथ टाई अप कौन कर रहा है? टेरा पे। टेरा पे कंपनी हिंदुस्तान में इंटर कर रही है। ये यूके स्थित हमारी है, जिससे कि हमारे यूपीआई के जो आ, लेन देन है वो और सुरक्षित हो जाए, उसमें और सिक्योरिटी आ जाए, इसके लिए टेरा पे के साथ टाई अप कर रहा है हमारा कौन? एनपीसीआईएल, जिसने यूपीआई को शुरू किया था, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को एनपीसीआईएल ने शुरू किया था। रोजर फेडरर लंदन में लेवर कप टूर्नामेंट में अपने पुराने प्रतिद्वंदी राफेल नडाल के साथ फाइनल मैच खेलेंगे और उसके बाद इनका कैरियर हो जाएगा शानदार कैरियर खत्म। यहां पर देख सकते हैं लेवर कप इनका अंतिम टूर्नामेंट है रोजर फेडरर का। यहां पर electronic sector skill council of India ने सैमसंग इंडिया के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, जिससे कि युवाओं में रोजगार क्षमता को बढ़ाया जा सके। तो सैमसंग जो कि हमारे एक कोरियन कंपनी है, ये हिंदुस्तान के साथ स्किल डेवलपमेंट करने के लिए जुड़ गई है। यहां पर भारत में हर गांव 4G और 5G हमारे सेवाओं को पहुंचाना अब भारत सरकार का लक्ष्य है। डिजिटल इंडिया के तहत 30 अरब डॉलर का निवेश कर रहा है 4G और 5G हर एक गांव तक, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट का हो, चाहे कश्मीर का हो, चाहे कन्याकुमारी का हो, हर जगह पर 4G 5G services पहुंचेंगी। आरोग्य मंथन, अभी आपने देखा था लोक मंथन गुवाहाटी में, आरोग्य मंथन शुरू किया है मनसुख मांडविया जी ने 25 सितंबर को, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला अगला क्वेश्चन है, जी फोर कंट्रीज की विदेश मंत्री की बैठक की मेजबानी कर रहे हैं एस जयशंकर। जी फोर कंट्रीज के हमारे विदेश मंत्रियों की मेजबानी के लिए एस जयशंकर को चुना गया, जो कि हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। हमारे यहाँ पर नई दिल्ली में आकाशवाणी भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चुनिंदा भाषणों का एक हमारा संग्रह विमोचन किया गया। एक जो हमारे चुनिंदा भाषण है मोदी जी के, वो विमोचित किए जा रहे हैं। कब? तो 23 सितंबर के दिन। तो दोस्तों ये तो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। जल्दी से हम लोग इनके ऊपर क्विज बनाते बिना देरी किए हुए जुड़ जाइए, फटाफट Quizzes को लगाइए धमाकेदार तरीके से। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सी नई महारत्ना कंपनी बनी। आरईसी कोल है, इंडियन ऑयल है या एनटीपीसी है? इनमें से तीन पहले से थी और एक पहले फिर से जुड़ गई है। महारत्नी कंपनी का दर्जा किसको दिया गया है?
तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया। आई होप सो आपने देखा था आरईसी लिमिटेड की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ पर 1969 में हमारे यहाँ पर जो आरईसी लिमिटेड है, रिन्यूएबल एनर्जी कॉर्पोरेशंस के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो ये हमारे किसमें शामिल कर ली गई है, महारत्ना कंपनी में, कंपनी में शामिल कर ली गई है। 1969 में इसको बनाया गया था। इसको पहले रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन के नाम से जाना जाता था, तो इसको रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन के नाम से, आरईसी के नाम से जानते हैं। नहीं, रिन्यूएबल एनर्जी नहीं होगा, है ना। इसके हमारे जो सीएमडी हैं वो विवेक देवगन अभी बने हुए हैं। 1969 में ये बनी थी। अब ये नॉन हमारे जो है <coughs> नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के तरीके ये पावर सेक्टर की जो है सेक्टर में काम कर रही है। तो ये आपको याद रखना है, आरईसी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन ये हमारी नई महारत्ना कंपनी बनी है। अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। रक्षा मंत्रालय ने यहां पर किसकी मदद से ब्रह्मोस मिसाइल के जो अधिग्रहण है उसके ऊपर हस्ताक्षर किए? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड है, ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड है, महिंद्रा एरोस्पेस है या लॉकहीड है। तो रक्षा मंत्रालय ने किसकी मदद से ये हमारे ब्रह्मोस मिसाइलों को यहाँ पर आ, इसके ऊपर जो समझौते के ऊपर हस्ताक्षर किया कि अब ब्रह्मोस मिसाइल के सारे के सारे अधिकार डिफेंस मिनिस्ट्री के पास आ जाएंगे। बिल्कुल, तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा हमारे BAPL ब्रह्मोस मिसाइल। तो यहाँ पर BAPL जो कि हमारे ब्रह्मोस मिसाइल प्राइवेट लिमिटेड है और डीआरडीओ और रूस ने हमारे हिंदुस्तान में इसको बनाया था। जो BAPL है ये किसने बनाया था? डीआरडीओ और रसिया के एनपीओ ने मिलकर के इसको बनाया था 1998 में। अब यहां पर ब्रह्मोस मिसाइल बनाना, उसको हमारे संचालित करना, सबकी जिम्मेदारी इसकी थी, है ना। अब इसने 1700 करोड़ रुपए का अनुमानित अनुमानित ला, लागत से यहां से भारत ने जितनी भी ब्रह्मोस मिसाइल थी वो रक्षा मंत्रालय ने परचेज कर ली है। ये हमारे नई दिल्ली में बनाया गया था BAPL, जो कि ब्रह्मोस मिसाइल के लिए जाना जाता है। ब्रह्मोस मिसाइल सभी लोग जानते हो एक सुपरसोनिक मिसाइल है जो कि हमारे साउंड से लगभग तीन गुना तेजी से चलती है। हमने इसका जो है कई बार अलग अलग देशों को भी अब बेचना शुरू कर दिया, जैसे फिलीपींस फिलीपींस के साथ इसको हमने टाई अप किया हुआ है फिलीपींस को बेचने के लिए, है ना। तो याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे डीआरडीओ कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? सभी को पता है कि डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत हमारा डीआरडीओ आता है। अगला क्वेश्चन अगर हम यहाँ पे देखेंगे डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? तो एसपी सोमनाथन। एसपी सोमनाथन जो है ये हमारे डीआरडीओ के चेयरमैन है, ये भी आपको याद रखना है। <coughs> डीआरडीओ का यहाँ पर अगर देखेंगे एस्टेब्लिशमेंट ईयर कब है, तो अगर देखेंगे तो 1958 में हमारा डीआरडीओ जो है ये बनाया गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं तो मोटो क्या है? तो हमारे देश में डिफेंस को स्वावलंबी बनाना, कि हमारा देश पूरी तरीके से हिंदुस्तान डिपेंडेंट हो जाए अपने खुद के ऊपर, ये इसका मेन मोटो है।
जगदीप धनखड़ जी ने लोक मंथन कार्यक्रम का तीसरा संस्करण कहां पर शुरू किया? सूरत, बंबई, जयपुर, गुवाहाटी। कहां पर शुरू किया लोक मंथन का तीसरा संस्करण? बिल्कुल, तो यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं सर गुवाहाटी होना चाहिए, जवाब सही है। अभी हमने गुवाहाटी के बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये 2022 में इस बार का जो मेन है लोक परंपरा, इसका थीम है लोक मंथन गुवाहाटी में हो रहा है। तीन दिन तक ये इवेंट चलेगा। यहाँ पे मुख्य अतिथि आरिफ मोहम्मद खान होंगे, जो कि अंतिम मतलब समापन समारोह में आएंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो लोक मंथन एक ऐसा अवसर है जहां पर अलग अलग हमारे हिंदुस्तान के कोने से कलाकार आते हैं और अपनी कलाकृतियों को यहां पर प्रदर्शित करते हैं, है ना। लोक मंथन का जो हमारा इस बार का मेन मुख्य मोटो था वो क्या था? हमारे लोक परंपरा, ये थीम है, है ना। किसने शुरू किया? जगदीप धनखड़ जी ने, और समाप्ति करेंगे आरिफ मोहम्मद। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सितंबर 2022 में आईओ के संविधान संशोधन के लिए किसको यहाँ पर कौन से हमारे जस्टिस है उनको चुना गया है, है ना। तो जगदीप धन जगदीप खैर है, मिश्रा जी है, रंजन गोगोई है या नागेश्वर राव है। तो क्या होना चाहिए? बिल्कुल, तो यहाँ पर जनता बोले सर सही जवाब होना चाहिए नागेश्वर राव, एल नागेश्वर राव। हमारे यहाँ पर जो आईओ अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति है, ये हमारे इसमें किस तरीके से लोग चुने जाएंगे, इसमें कुछ अगर परिवर्तन करने हैं तो कैसे परिवर्तन होना है, ये सारी चीजों को रिव्यू करने के लिए कमेटी बनाई गई और जिसके चेयरमैन कौन होंगे? नागेश्वर राव, जो कि हमारे जस्टिस साहब है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमारे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट कब बनाया गया था? तो हमारे यहाँ पर रेगुलेटिंग एक्ट के तहत फेडरल कोर्ट बनाया गया था कलकत्ता में 1974 में, है ना। बाद में इसको हिंदुस्तान में ट्रांसफर कर दिया गया था। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई के माध्यम से सीमा पर लेन देन के लिए एनपीसीआई ने कौन सी कंपनी के साथ टाई अप किया? टेरा पे है, पेपल है, अमेजन पे है या फोन पे है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के लिए देखिए सबसे पहले हमारे यहाँ पर सभी लोग अब क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं, फोन पे है ना, पेटीएम है ना, गूगल पे, पता नहीं क्या क्या आ गया है। तो इसका सबसे पहले तो full form unified payment interface है यूपीआई का, ये आपको याद रखना है। ये 2016 में शुरू किया गया था और पहली ऐप जो यूपीआई को फॉलो करती थी वो चिल्लर ऐप थी, एचडीएफसी बैंक ने बनाया था चिल्लर ऐप, है ना। और इसको रेगुलेट कौन करता है? एनपीसीआईएल, नेशनल पेमेंट हमारा जो <coughs> नेशनल पेमेंट हमारा जो है कॉर्पोरेशन लिमिटेड, एनपीसीआईएल का फुल फॉर्म होता है नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन हमारा, ये इसको रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये 2008 में बनाया गया था। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसको रेगुलेट करता है, एनपीसीआई को, ठीक है। तो इसने टाई अप किया टेरा पे के साथ, जिससे कि हमारे यहाँ पर यूपीआई और ज्यादा आसान हो जाए और हम क्रॉस बॉर्डर मतलब विदेश में भी अपने यूपीआई को इस्तेमाल कर सके। तो क्रॉस बॉर्डर हमारे यूपीआई ट्रांजिशन के लिए टेरा पे के साथ टाई अप किया हुआ है हमारे किसने? एनपीसीआई ने, national payment corporation India limited. चलिए, तो यहाँ पर बिल्कुल याद रखिएगा, यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते, यूपीआई कब आया था ये हमने आपको बता ही दिया।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको बताना कि रोजर फेडरर अपने किस मैच के साथ अपने करियर का समाप्ति करने वाले हैं? फ्रेंच ओपन है, बीएनपी है, ऑस्ट्रेलियन ओपन है या लेवर कप है? तो क्या होना चाहिए दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर? 20 बार के ग्रैंड स्लैम के विजेता रोजर फेडरर इस पिछले सप्ताह में हमारे अपने संन्यास की घोषणा कर दी है। ये हमारे जैकी सॉक और हमारे फ्रांसिस टियापो की टीम के साथ ये अपने आ, बोल सकते हैं कि आ, अपने करियर की समाप्ति करेंगे और इनका जो फाइनल मैच होगा वो इनके बहुत अच्छे दोस्त रोजर फेडरर के साथ होगा, सॉरी राफेल नडाल के साथ होगा। तो रोजर फेडरर जो कि 20 बार के ग्रैंड स्लैम विजेता है, उनका कैरियर लेवर कप के साथ खत्म हो जाएगा। यहाँ पर किस कंपनी ने हिंदुस्तान के जो युवा हैं उनके स्किल डेवलपमेंट के लिए काम करना शुरू किया है? सैमसंग है, डेल है, ग्री है या हमारा एप्पल है? बिल्कुल कोरियन कंपनी सैमसंग सही जवाब हो जाएगा। ये हिंदुस्तान में 18 से 25 साल तक के बच्चों को लगभग 3000 जो बेरोजगार लोग हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक्स की शिक्षा देके यहाँ पर उनको AI, artificial intelligence, intelligence, coding, programming, ये सारी चीज़ों को सिखा करके आगे लेकर के आने के लिए ये प्रोग्राम शुरू कर रहा है स्किल इंडिया इनिशिएटिव। सैमसंग की स्थापना 1938 में हुई थी, बहुत पुरानी कंपनी है। यहाँ पर ली विंग चुल ने इसकी स्थापना की थी और अभी इसके प्रेसिडेंट जो है जी ले योंग है। ये हमारा आठवां सबसे बड़ा कंपनी है पूरे वर्ल्ड में। इसका हेडक्वार्टर आपको सैमसंग का कहाँ पर, सियोल, दक्षिण कोरिया में देखने को मिलेगा। 4G और 5G सेवाओं को पूरे हिंदुस्तान के छोटे छोटे शहरों और गांवों तक पहुंचाने के लिए हमारा किस कितना पैसा, कितने बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किया जा रहा है? 20 है, 30 है, 40 है या 50 है? कितने बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो सारे स्टूडेंट यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर सही जवाब होना चाहिए। हमारे 4G और 5G सेवाओं को गांव-गांव तक पहुंचाने के लिए हमारे 30 बिलियन यूएस डॉलर का जो है वो आ, किया जा रहा है। दोस्तों आप सभी को पता है कि जियो हमारे यहाँ पर दिवाली में 5G की घोषणा करेगा और दिसंबर 2023 तक ये हिंदुस्तान के कोने-कोने तक 5G को पहुंचा देगा। तो सबसे पहले 5G सर्विसेज को शुरू करने वाला साउथ कोरिया था, सबसे पहले 5G सर्विसेज को इन्होंने शुरू किया था। ठीक है, वर्त हाँ <clears throat> चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के क्रियान्वयन के साल पूरा होने के लिए एक आरोग्य मंथन, आरोग्य मंथन जो है इसका कौन सा संस्करण शुरू किया जा रहा है? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा? तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के हमारे आ, कई साल कंप्लीट हो चुके हैं, कितने साल कंप्लीट हो रही है कि ये जन आरोग्य मंथन की शुरुआत हो रही है? तो चार साल कंप्लीट हो गए हैं, दिख नहीं रहा है कि आपको, चार साल कंप्लीट हो चुके हैं जिसकी वजह से ये हमारा किया जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विदेश मंत्रियों की जी फोर जो हमारी बैठक है ये इसकी मेजबानी किसने की है? तो विदेश मंत्रियों की बैठक है तो मुझे लगता है कि विदेश मंत्री को ही करनी चाहिए। हरदीप सिंह पुरी, डॉक्टर एस जयशंकर है, किरण रिजिजू है और पीयूष गोयल है। तो क्या होना चाहिए? तो हमारे देश के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, आप सभी को पता है, सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे, है ना। तो जी फोर कंट्रीज में हमारे जो बैठक हो रही है यहाँ पे हमारे जो एस जयशंकर है वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। इन्होंने 22 सितंबर को ब्रिक्स के विदेशी मामलों के मंत्रियों के साथ बैठक में भाग लिया था और दक्षिण अफ्रीका के साथ संबंध बनाने के लिए इन्होंने डॉक्टर नलेंद्री पेंडरवार को अध्यक्ष बनाया गया था। सबका साथ सबका विकास जो है नामक किताब का विमोचन किसने किया है, है ना। सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, है ना, मोदी जी के जो हमारे जो नारे हैं वो आपको बताना है। वेंकैया नायडू है, आरिफ मोहम्मद, अनुराग ठाकुर, या ये सभी लोग मौजूद थे इस किताब को विमोचन करने में। तो जो सही जवाब हो जाएगा, सभी लोगों ने मिलकर के इस किताब का जो है वो शुरुआत की है। <coughs> वेंकैया नायडू थे उपराष्ट्रपति, उप उपराष्ट्रपति थे पूर्व, राज्यपाल ऑफ केरल यहाँ पे अनुराग ठाकुर, इन सभी लोगों ने देखिए इस किताब का विमोचन किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। <coughs> ठीक है। <coughs> यहाँ पर हमारे जो मोदी जी के चुनिंदा भाषण है उसको यहाँ पर रखा गया, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आरिफ मोहम्मद खान, वेंकैया नायडू हैं, हमारे जो है अनुराग ठाकुर जी हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये थे आज के कमेंट। आप लोगों को लगा ही होगा कि आज का जो हमारा कंटेंट है वो रिकॉर्डेड है, मतलब आपने ये लाइव नहीं रिकॉर्डेड वीडियो देखा है, बिकॉज कुछ कारणों की वजह से मैं आ, मतलब आज क्लास सुबह नहीं ले पाया। इसको मैंने बहुत ही मुश्किलों से रात में रिकॉर्ड किया, जिससे कि आपके current affairs जो इंपॉर्टेंट है वो आप कर सके इस कम समय में। लेकिन अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया है तो आप यहाँ पे बताइए first ever floating photo exhibition कौन से स्टेट ने शुरू की है। अगला क्वेश्चन अगर हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पर ब्लैक स्वान इवेंट जो है, who popularise the term black swan event. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, who is the executive chairman of Wipro. ये तीन क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताने हैं। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप इस वाले टेलीग्राम में जुड़ जाइए और उसके बाद से यहीं पर समाप्ति की घोषणा करते हैं। अब ये आपको कल सुबह छः बजे हम मिलेंगे संडे के दिन, जहां पे मैं किरण पब्लिकेशन के क्वेश्चन कराऊंगा। तो आपको ये वीडियो देखना है, पीडीएफ एक बार रिवीजन कर लेना। Current affairs चलते रहेंगे, कितनी भी समस्याएं आती लेकिन Current Affairs नहीं रोक रहे हैं। बाय गाइस, जय हिंद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ख्याल रखिए।